नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार में बड़ा एक्शन हुआ है। टेरर फंडिंग मामले में UP ATS ने अबू सलेम मंडल को गिरफ्तार कर लिया है। ये बड़ी गिरफ्तारी जो कि लखनऊ से हुई है। मैं आपको ये बता दूं कि UP ATS को बड़ी कामयाबी मिली है, क्योंकि इनामी अबू सलेम मंडल को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये एनजीओ चलाता था अबू सलेह मंडल और इस तरीके से विदेशी फंडिंग का भी मामला इस पर दर्ज है और इस तरीके से अब UP ATS ने इस अबू सलेह मंडल की गिरफ्तारी की है। ये बहुत बड़ी कामयाबी उत्तर प्रदेश एटीएस की मानी जा रही है, क्योंकि एनजीओ की आड़ में देश विरोधी गतिविधियों का आरोप अबू सलेह पर है और आरोप ये भी है कि चार साल में लगभग अट्ठावन करोड़ रुपए की फंडिंग अबू सलेह ने ली है और इनाम उस पर रखा गया था पचास हजार रुपये, जिसके बाद अब UP ATS ने लखनऊ से अबू सलेह को दबोचा है। और आरोप यह भी है कि रोहिंग्या और बांग्लादेशियों की भारत में घुसपैठ कराने का काम भी अबू सलेह मंडल कर रहा था। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कामयाबी उत्तर प्रदेश की सरकार और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश एटीएस की है। जिस तरीके से एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने ये गिरफ्तारी अबू सलेह की की है, जाहिर तौर पर ये बहुत बड़ी कामयाबी मानी जा रही है। और जो जानकारी इस पूरे मामले में सामने आई है उसमें ये बताया गया है कि जो अबू सलेह मंडल गिरफ्तार किया गया है वो पश्चिम बंगाल का रहने वाला है। पचास साल का अबू सलेह, जिस पर एटीएस ने पचास हजार रुपये का इनाम भी घोषित कर रखा था और अबू सलेह ने देवबंद के दारुल उलूम मदरसा से मौलाना की पढ़ाई की है। एटीएस ने आरोपी के पास से एक लाख रुपए से ज्यादा का कैश और साथ ही दो मोबाइल भी जब्त किए हैं, ये भी जानकारी सामने आई है। तो एक बार फिर से देवबंद के दारुल उलूम मदरसे का कनेक्शन जो है इस पूरे मामले में निकलकर सामने आया है कि किस तरीके से वहां पर पहले भी इस तरीके की घटनाएं हुई हैं। वहां पर दरअसल धर्म की शिक्षा की आड़ में जो पढ़ाई वहां पर हो रही है, जो तालीम वहां पर दी जा रही है, क्या वो टेररिस्ट बनने की तालीम दी जा रही है, मौलाना बनने की आड़ में, ये सवाल लगातार उठते रहे हैं। और एक बार फिर से दारुल उलूम मदरसा देवबंद का वो सवालों के घेरे में है जिस तरीके से अबू सलेह को गिरफ्तार किया गया है। और जाहिर तौर पर इस पूरे मामले में कई बड़े खुलासे अब हो सकते हैं, क्योंकि टेरर फंडिंग से जुड़ा ये पूरा मामला है। मैं आपको ये भी बता दूं कि उत्तर प्रदेश एटीएस को बीते कुछ दिन पहले ही ये इनपुट मिले थे कि कुछ लोगों ने सिंडिकेट बनाकर अवैध घुसपैठियों को फर्जी भारतीय दस्तावेज के सहारे भारत में ठहराने का काम कर रहे हैं, भारत में बसाने का काम कर रहे हैं। ये सिंडिकेट उन लोगों की आर्थिक मदद करके उनसे राष्ट्र विरोधी गतिविधियों को बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं। इस इनपुट पर कार्रवाई करते हुए अब UP ATS की टीम ने अलग-अलग तारीखों में कुल छह लोगों की पहले ही गिरफ्तारी की थी, जिसमें अदिलुर रहमान असरफी, अबू हुरैरा गाजी, शेख नजीबुल हक, तानिया मंडल, इब्राहिम खान और, और साथ ही मोहम्मद अब्दुल अव्वल का नाम भी शामिल है। यानी इन छह लोगों की गिरफ्तारी पहले ही हो चुकी है और अब अबू सालेह मंडल को गिरफ्तार किया गया है, जो कि फंडिंग कर रहा था लगातार विदेशों से और उसका इस्तेमाल जो है वो देश विरोधी गतिविधियों के लिए किया जा रहा था। उसका इस्तेमाल रोहिंग्याओं और घुसपैठियों को बसाने के लिए भारत में हो रहा था, जो कि जाहिर तौर पर देश की सुरक्षा के लिए, उत्तर प्रदेश की सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा खतरा ये तमाम घुसपैठिए और ये पूरा सिंडिकेट बना हुआ था। लेकिन अब इस तरीके से UP ATS ने इस एनजीओ के संचालक अबू साहिल को गिरफ्तार किया है और लखनऊ के मानक नगर से एनजीओ संचालक अबू सालेह मंडल को गिरफ्तार किया गया है। वहीं आरोपी अबू सालेह ने एटीएस से जो पूछताछ में बताया है, उसने ये जानकारी दी है कि वो हरोहा अल जमियातुल इस्लामिया दारुल उलूम मदरसा कबीरबाग मिल्लत एकेडमी के नाम से ट्रस्टों का संचालक है। यानी अलग-अलग ट्रस्ट उसके जरिए चलाए जा रहे थे और इन ट्रस्ट के एफसीआरए खातों में उम्मा वेलफेयर ट्रस्ट यूके से साल 2018 से 22 तक लगभग अट्ठावन करोड़ रुपए की फंडिंग मिली है। इसके साथ ही विदेशी फंडिंग के एक बड़े हिस्से को अपनी टीम के सदस्यों से फर्जी बिलिंग कराकर नगद हासिल उसने किया है। ये जानकारी उसने UP ATS को दी है। तो कितना बड़ा सिंडिकेट अबू मंडल चला रहा था, ये जानकारी उसने एटीएस की पूछताछ में दी है। ये अपने आप में उत्तर प्रदेश एटीएस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। एक गिरोह का पर्दाफाश हो सकता है। तो वहीं उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जिस तरीके से इस पूरे सिंडिकेट के खिलाफ काम कर रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने पुलिस और प्रशासन को साफ तौर पर निर्देश दिया है कि किसी भी घुसपैठिए और रोहिंग्या को बख्शा नहीं जाना चाहिए, इनको जो बसाने का काम कर रहे हैं, जो पूरा सिंडिकेट चला रहे हैं, उन पर भी सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। कई लोगों पर यूएपीए की धाराओं में भी मुकदमा दर्ज हो चुका है, कई गिरफ्तारियां UP ATS ने की हैं और अब ये एक और बड़ी गिरफ्तारी। इसके अलावा अब्दुल्ला गाजी नाम के व्यक्ति के साथ मिलकर एक गाजी फूड सप्लाई और गाजी मैसरीज नाम से फर्जी फर्म बनाकर भी बिलिंग की गई है। ये जानकारी भी सामने आई है। ये फर्म केवल कागजातों तक ही सीमित है। इसके साथ ही एटीएस पूछताछ में ये भी सामने आया है कि कुछ धन हवाला के जरिए भी कैश के रूप में मिला है और इसका इस्तेमाल अपने सिंडिकेट के लिए अवैध रूप से रोहिंग्याओं और बांग्लादेशियों की भारत में घुसपैठ कराने में किया जाता था। साथ ही उन लोगों को आर्थिक मदद करने, फर्जी भारतीय दस्तावेज बनाने और हवाला के माध्यम से उस पैसे को अन्य राज्यों में भेजकर राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में उस पैसे का इस्तेमाल किया जाता था। ये बड़ा खुलासा अब अबू सलेह मंडल की ओर से ही किया गया है। ये बड़ी कामयाबी UP ATS को मिली है, लेकिन इस बात का भी खुलासा हुआ है कि पश्चिम बंगाल से ताल्लुक रखने वाला अबू सलेह मंडल किस तरीके से पूरे देश में ये आतंक फैलाने का काम कर रहा था। तमाम रोहिंग्या और घुसपैठियों के फर्जी दस्तावेज बनाना, फिर चाहे उनके राशन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, यहां तक कि ये भी जानकारी सामने आ चुकी है कि इनके पासपोर्ट तक भी बनवाए जा रहे हैं, इन्हें भारत के रास्ते पाकिस्तान भेजा जा रहा है। इस तरह की जानकारी भी सामने आई है। कई आतंकी संगठनों के साथ इनकी मिलीभगत है, कई आतंकी संगठनों के लिए ये काम कर रहे हैं और भारत को दहलाने की साजिश रच रहे हैं। तो इतने बड़े पैमाने पर भारत में बैठे कुछ देश विरोधी लोग इनका भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। और हमने देखा है कि पश्चिम बंगाल जैसा राज्य जहां पर ममता बनर्जी लगातार रोहिंग्याओं और घुसपैठियों को बसाने का काम कर रही हैं, सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए, सिर्फ वोट बैंक के लिए। तो इस तरीके के हालात भी देश के कई राज्यों में बन रहे हैं, फिर चाहे वो पश्चिम बंगाल हो, फिर चाहे वो देश की राजधानी दिल्ली ही क्यों ना हो, जहां पर सत्ताधारी पार्टी और उनके नेता अलग से अवैध रोहिंग्याओं और घुसपैठियों की बस्ती बना रहे हैं, उन्हें तमाम सुविधाएं दे रहे हैं ताकि वहां पर तमाम वोट बैंक बटोरा जाए। लेकिन इन सब के बीच एक तरफ उत्तर प्रदेश है जहां पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर अब UP ATS ने ये ताबड़तोड़ बड़ी कार्रवाई की है, जहां इस पूरे सिंडिकेट को खत्म करने के लिए अब इस सिंडिकेट का सरगना कह सकते हैं अबू सलेह मंडल, जिसकी गिरफ्तारी की गई है। टेरर फंडिंग केस में अबू सलेह मंडल को गिरफ्तार किया गया है और यूपी में योगी सरकार के साथ साथ ये UP ATS की भी एक बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पर इस गिरफ्तारी को देखा जा रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।